Hello guys, welcome to our channel. आपका आप ही के चैनल में स्वागत है जी। तो आज हम बात करेंगे stockmarket और मार्केट से जुड़ी कुछ अपडेट के बारे में, जैसा आपके सामने है जी। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या इस तरह की रेगुलर अपडेट चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पहला जो टॉपिक है वो है nifty फिफ्टी। लास्ट जिस पॉइंट पर nifty क्लोज हुआ बाईस हज़ार छः सौ अड़तालीस, आज जिस पॉइंट पर ओपन हुआ बाईस हज़ार सात सौ छियासठ और जिस पॉइंट पर क्लोज हुआ बाईस हज़ार चार सौ छिहत्तर। ओपनिंग की बात करें तो पॉजिटिव रहा, क्लोजिंग की बात करें तो नेगेटिव क्लोज हुआ आज। गैप की बात करें एक सौ बहत्तर पॉइंट घटकर आज का nifty क्लोज हुआ। रेशियो की बात करें तो point seven six percent negative रहा nifty का मार्केट। sensex की बात करें तो लास्ट जिस पॉइंट पर sensex क्लोज हुआ चौहत्तर हज़ार छः सौ ग्यारह, आज जिस पॉइंट पर ओपन हुआ पिचहत्तर हज़ार अठारह और जिस पॉइंट पर क्लोज हुआ तिहत्तर हज़ार आठ सौ अठहत्तर। ओपनिंग की बात करें पॉजिटिव रहा, क्लोजिंग की बात करें तो नेगेटिव क्लोज हुआ, सात सौ सात सौ तैंतीस पॉइंट घटकर आज का sensex क्लोज हुआ। रेशियो की बात करें point nine eight percent negative रहा sensex का मार्केट। एफ आई आई की बात करें तो इन्होंने आज जो परचेज की है वो सतारह हज़ार चार सौ चालीस करोड़ की की है, जबकि जो सेल की है वो उन्नीस हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़ की की है। जो नेट मार्जिन या गैप निकला है वो नेगेटिव निकला है, दो हज़ार तीन सौ बानवे करोड़ की ज़्यादा बिकवाली की गई है एफ आई आई द्वारा। डी आई आई की बात करें तो इन्होंने आज जो परचेज की है वो तेरह हज़ार आठ सौ छियासठ करोड़ की की है, जबकि जो सेल हुई है वो तेरह हज़ार एक सौ पिचहत्तर करोड़ की हुई है। जो नेट मार्जिन या गैप निकला है वो पॉजिटिव निकला है, छः सौ इक्यानवे करोड़ की ज़्यादा खरीदारी की गई है डी आई आई द्वारा जी। तो ये थे कुछ अपडेट stockmarket से रिलेटेड। अब है मार्केट की ओर। पहला जो टॉपिक है वो है petrol diesel. Petrol का जो प्राइस है वो पचानवे रुपये प्रति लीटर, वहीं diesel का अठासी रुपये प्रति लीटर है। Gold vs silver की बात करें तो gold का जो प्राइस है वो सत्तर हज़ार छः सौ है प्रति दस ग्राम। silver की बात करें तो उनासी उन्यासी हज़ार सात सौ पचास है प्रति के जी के हिसाब से। आगे बात करें LPG वर्सेस cng की, LPG का जो प्राइस है वो आठ सौ बत्तीस प्रति सिलेंडर है। cng की बात करें तो छिहत्तर रुपये प्रति केजी के हिसाब से मार्केट प्राइस में अवेलेबल है। Dollar वर्सेस rupees की बात करें तो एक यूएसडी dollar बराबर है आज के तिरासी रुपये पैंतालीस पैसे के जी। तो ये थी कुछ अपडेट stockmarket और मार्केट से जुड़ी। होप सो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर आप कर सकते हैं। आज के लिए thank you for watching.